HCF of 24 and 36 कैसे फाइंड करें अभी हम सीखेंगे। तो इसके लिए दोस्तों हम prime factorization method काम में लेंगे। सर्वप्रथम हम 24 के फैक्टर्स कर देते हैं। फैक्टर करने के लिए दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमें अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। प्राइम नंबर कौन से हैं? टू, थ्री, फाइव, सेवन। ये वन से लेकर टेन तक के प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम दोस्तों हम अपना टू से डिवाइड करना शुरू करते हैं। ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई टू कितना मिलेगा? वन टू। जितना मिला वो उसके जस्ट नीचे लिखना है। इसको आप दूसरे शब्दों में ऐसे भी समझ सकते हैं कि हमने इसमें टू का डिवाइड किया, हमें कितना मिल गया? ये मिल गया। फिर अगेन इसमें टू का डिवाइड हो रहा है कितना? सिक्स टाइम। सिक्स में टू का डिवाइड हो रहा है थ्री टाइम, थ्री में थ्री का डिवाइड हो रहा है। देखिए टू के बाद आगे कौन आ रहा है? थ्री। थ्री आपका एक प्राइम नंबर, हमेशा ध्यान रखें प्राइम नंबर खुद से ही डिवाइड करना रहता है। तो थ्री में थ्री का डिवाइड किया कितना? हमें वन मिल गया। सिमिलरली हम थर्टी सिक्स के भी फैक्टर करेंगे। इसमें टू का डिवाइड किया कितना? वन एट मिल गया। वन एट में टू का डिवाइड किया नाइन मिल गया। नाइन में अब हम किसका? थ्री का डिवाइड करेंगे, कितना? थ्री मिल गया। थ्री में थ्री का डिवाइड किया हमें कितना? वन मिल गया। हमें क्या चाहिए दोस्तों? HCF चाहिए। देखिए बिल्कुल सिंपल है, याद रखने का सिंपल ट्रिक है, इससे सिंपल कुछ भी नहीं है। इसका फुल फॉर्म याद कर लो। फुल फॉर्म क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी आपको क्या करना है, यह जो दोनों के फैक्टर आए हैं उनमें से केवल कॉमन फैक्टर को लेना है। यानी ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है। अगेन देखिए टू टू दोनों जगह आया हुआ है। अब टू यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है तो नहीं लेना। अब आगे थ्री को चेक करते हैं, देखिए थ्री यहाँ भी है यहाँ भी है। अब इन सब का मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितना आ गया? ट्वेल्व। तो इस प्रकार से आपका ये HCF निकल जाता है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अन्य वीडियो देखने के लिए यूट्यूब पर सुरेंद्र खिलेरी सर्च करें और हमारे चैनल प्लेलिस्ट में जाएं। धन्यवाद।